विविध नैसर्गिक बुद्धियों के Self Assessment या स्वमूल्यांकन का समय पूरा हुआ। आशा है आप सबने इसे पूरी आस्था और ध्यान से किया होगा। इसमें हमने कुछ इस प्रकार का रिस्पॉन्स शीट भरा था। हमने आपको शुरू में ही बताया था कि किस तरीके से आपको इसमें अंक जोड़ने हैं। तो ये आपके सामने एक सैंपल रिस्पॉन्स शीट है। इसमें दिखाया गया है कि जो नौ कॉलम हैं, एक से लेकर नौ तक, उसमें किस प्रकार के आपके टोटल आएँगे। जैसे कि हमारे उदाहरण में 26, 21, 8, 32, 18, 27, 15, 27 और 25। याद रहे कि हमारी यह सैंपल रिस्पॉन्स शीट केवल प्रदर्शन हेतु है और आपके व्यक्तिगत जोड़ या योग अलग-अलग होंगे। इनमें से कोई भी आदर्श जोड़ यानी आइडियल स्कोर नहीं है और ना ही कोई जोड़ सही या गलत है। हां, यह बात तभी सही होगी अगर आपने अपने चिन्हित अंकों का जोड़ ठीक तरह से किया होगा। इन जोड़े गए अंकों का विश्लेषण या एनालिसिस किस प्रकार से किया जाएगा, उसकी क्रिया भी ध्यानपूर्वक समझ लें। हमें पता लगाना है कि हमारा अपना जो Self Assessment है विविध बुद्धियों का, इनमें से कौन कौन सी हमारे ऊपर लागू होती है। इसके लिए हमें पहचानने होंगे अपने अपने प्रथम तीन चार जोड़े हुए अंक या तीन से लेकर चार तक उच्चतम योग। याद रहे कि जैसे हमारी पाठशालाओं या शिक्षालयों या स्कूलों में या किसी भी सार्वजनिक स्पर्धा में विक्ट्री स्टैंड होता है, जहाँ तीन चार टॉपर्स पहचाने जाते हैं। अक्सर किसी श्रेणी के लिए ड्रॉ या बराबरी भी हो जाती है और जज या निर्णायक की भूमिका में आपको खुद अपना फैसला लेना होता है। कुछ उसी तरह आपको अपने अपने तीन चार उच्चतम योग पहचानने हैं। जैसे ही आपके टोटल हो जाएँ, ये काफी आसान क्रिया है।
इसे बेहतर समझने हेतु अब हम बाकी भरे अंकों को हटा देते हैं ताकि हमारा ध्यान सिर्फ़ नौ जोड़े हुए अंकों पर केंद्रित रहे। इन अंकों को देखकर साफ़ प्रतीत होता है कि जोड़े हुए अंक कम से कम आठ और ज़्यादा से ज़्यादा बत्तीस ही हो सकते हैं। हमारे दिए गए उदाहरण में सबसे ऊँचा बत्तीस है, चौथा कॉलम, और वो सर्वश्रेष्ठ माना जा सकता है, यानी बुद्धि नंबर वन। फिर आपकी निगाहें जाती हैं सत्ताईस पर, छठा कॉलम, जो कि दूसरी श्रेणी में आता है। लेकिन इस उदाहरण में आपको दिखाई देता है कि आठवां कॉलम का जोड़ भी सत्ताईस है। तो इन दोनों को आप नंबर दो पर रख सकते हैं। समझें कि एक तरीके का ड्रॉ हो गया। तीसरी श्रेणी में है पहला कॉलम यानी 26। इन तीन चार उच्चतम योगों से संबंधित हैं पहला कॉलम, चौथा कॉलम, छठा कॉलम और आठवां कॉलम, जिनमें सबसे तीन से चार उच्चतम योग आए हैं। अब हम इन नौ कॉलम का रंगों के साथ संबंध स्थापित करेंगे ताकि आपके लिए अपने अंकों का मतलब निकालना और भी आसान हो सके। पहला कॉलम का रंग गहरा नीला है, दूसरे कॉलम का रंग है पर्पल या बैंगनी। इसी प्रकार तीसरे कॉलम का आसमानी या स्काई ब्लू, चौथे कॉलम का हरा या ग्रीन, पाँचवें कॉलम का पीला येलो, छठे कॉलम का नारंगी या ऑरेंज, सातवें कॉलम का लाल या रेड, आठवें कॉलम का गुलाबी या पिंक और नौवें कॉलम का मटियाला या स्किन कलर। इन कॉलम और रंगों के संबंध को याद करना या ध्यान में रखना ज़रूरी नहीं है। चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम जब वार्तालाप करेंगे तो हर रंग आपको आपके विशिष्ट तीन से चार उच्चतम योगों वाले कॉलम जोड़ की याद दिलाता रहेगा। इन्हीं रंगों का सहारा लेकर हम आपको विविध बुद्धियों का एक नए रंगारंग तरीके से पहचान कराएँगे। स्मरण रहे कि प्राकृतिक विविध बुद्धियों के विषय को हम बहुत ही प्राथमिक और मौलिक तौर पर आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। ये बहुत ही विस्तृत विषय है और इस विषय में अगर आपको रुचि है तो आप इसमें बहुत गहराई तक जा सकते हैं।
तो रंगानुसार आपको जो नौ चौखटे दिखाई दे रहे हैं, उनके क्रमशः प्राकृतिक विविध बुद्धियों से निम्न संबंध हैं। आगे चलते चलते हम हर प्राकृतिक विविध बुद्धि का थोड़ा और विस्तृत ज्ञान भी देंगे। इस समय आप केवल इन नौ प्राकृतिक विविध बुद्धियों अथवा नेचुरल Multiple Intelligences की पहचान करें और उनके नाम से थोड़ा बहुत परिचित हो जाएं, जिनका हम आपको एक नवीन शैली द्वारा संक्षिप्त विश्लेषण भी देंगे। अब आप अपने विशिष्ट तीन चार उच्चतम योग वाले कॉलम के जोड़ के बजाय उनसे संबंधित रंग पर ही अपना ध्यान केंद्रित करें। उदाहरण के तौर पर, और हमें अपने अंकों के मुताबिक जिनमें सबसे तीन चार उच्चतम योग आए हैं और उनसे संबंधित रंग निश्चित कर रहे हैं। पहला कॉलम गहरा नीला, चौथा कॉलम हरा, छठा कॉलम नारंगी और आठवां कॉलम गुलाबी। तो इसके मुताबिक हम अब अपना ध्यान केवल इन चार रंगों पर ही केंद्रित रखेंगे। याद रहे कि यह Self Assessment या स्व मूल्यांकन केवल बुनियादी तौर पर गुणात्मक है तथा मात्रात्मक नहीं है। यह केवल आपका ध्यान प्राकृतिक विविध बुद्धियों की तरफ केंद्रित करने हेतु एक आनुभविक या अनुभवजन्य जांच है। इसलिए जैसे ही आपने अपने विशिष्ट तीन चार रंगों का निर्धारण कर लिया तो उनके अनुक्रम का कोई खास अर्थ नहीं रह जाता, केवल आपकी व्यक्तिगत विशिष्ट तीन चार बुद्धियां पे जाता है। इसका यह भी तात्पर्य नहीं कि आप में बाकी बची बुद्धियां नहीं हैं। हां, व्यक्तिगत तौर पे आप में पहचानी गई तीन चार बुद्धियां ज्यादा मात्रा में हैं। इस स्पष्टीकरण के उपरांत चलिए प्राकृतिक विविध बुद्धियों के मौलिक आधार जानें। पहला कॉलम का रंग गहरा नीला है, Intrapersonal इंटेलिजेंस। दूसरे कॉलम का रंग है पर्पल या बैंगनी, Interpersonal. तीसरे का आसमानी या स्काई ब्लू, भाषाई या लिंग्विस्टिक। चौथे का हरा या ग्रीन, शारीरिक संचलन अथवा बॉडीली Kinesthetic. पांचवें कॉलम का पीला येलो यानी तर्क गणित अथवा लॉजिक Maths. छठे कॉलम का नारंगी या ऑरेंज, विजुअल Spatial.
सातवें का लाल या रेड, संगीतिक या Musical. आठवें का गुलाबी या पिंक, प्रकृतिवाद, Naturalistic. और नौवें कॉलम का मटियाला या स्किन कलर, अस्तित्ववान या Existential. हम आपको हर प्राकृतिक विविध बुद्धि का उदाहरण भी देंगे, जिससे आपको हर प्रकार की बुद्धि अधिक स्पष्ट हो जाए। हम अपने देश के ही उदाहरण लेंगे। ये प्राकृतिक बुद्धियों की संकल्पना शायद शिक्षण क्षेत्र में अब तक की सबसे महत्वपूर्ण प्रगति है। आप सबने अपना अपना Self Assessment या स्व मूल्यांकन भी किया और प्रश्नों का उत्तर देते समय आपको इसकी प्रासंगिकता महसूस हुई होगी।